मैं Ghanshayam Tiwari से पूछ लेती हूँ। Ghanshayam Tiwari, हालांकि जानकारी आपको है कि नहीं मैं नहीं जानती, लेकिन न्याय यात्रा में अखिलेश यादव राहुल गांधी के साथ दिखेंगे खड़े हुए?
नमस्कार गरिमा जी, आपको, दर्शकों और को पैनलिस्ट को, और मैं क्षमा चाहता हूं कि मैं जब ट्रैवल कर रहा था तो उसके चलते वीडियो साफ नहीं था।
It's okay sir.
आ, तीन बातें महत्वपूर्ण हैं। एक तो आपकी जो आलोचना है और आपकी जो समीक्षा है india alliance के, के को लेकर के, वो एक उपयुक्त समीक्षा है। उसमें आपने फैक्ट को, तथ्यों को ठीक से प्रस्तुत किया है और ये कोई भी जो दर्शक है, कोई भी देश का वोटर है, इस बारे में सोच सकता है। दूसरी बात जो वो, वो फैक्ट्स जिस चीज़ को नहीं बताते हैं, वो ये नहीं बताते हैं कि आज जो इंडिया गठबंधन जिस एजेंडे को प्रस्तुत करता है, जो कि रोजगार का एजेंडा है, देश के लोकतंत्र का एजेंडा है, बेटी ब, बेटी बचाओ धमकी बन गया है, उसका एजेंडा है, वो एजेंडा सिर्फ india alliance ही प्रस्तुत करता है। इसके विपरीत जो एनडीए का अलायंस है उस एजेंडे को प्रस्तुत नहीं करता है। एनडीए का अलायंस का एजेंडा या bjp का एजेंडा तानाशाही का, बेरोजगारी का, महंगाई का, बेटी बचाओ को धमकी बनाने का और राज्यों के की, की जो भी अधिकार उनको समाप्त करने का एजेंडा है। तीसरी बात ही कि सवाल पे आ रहा हूं,
Ghanshyam ji, सवाल, सवाल पर थोड़ा सा, क्योंकि बात यह है कि Bharat Jodo Nyay Yatra, समय, टाइमिंग, कैलकुलेशन, समीकरण, ये सब अलग होते क्या? और मेरा सवाल ये कि भाई राहुल गांधी के साथ खड़े होंगे अखिलेश यादव या नहीं?
हमने कहा है कि हम इंडिया गठबंधन को लगातार मजबूत करेंगे और इस तरीके से मजबूत करेंगे कि वो जमीन पर चुनावी दृष्टि से भी मजबूत रहे और जब ये सीटों का, का बंटवारा तालमेल ठीक से हो जाएगा तो हम अपने, अपने संगठन के माध्यम से न्याय यात्रा के, के साथ मजबूती से भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ उत्तर प्रदेश में मुहिम मजबूत करेंगे।
हम्म। Ghanshayam Tiwari, इंडिया ब्लॉक की मजबूती दिखी थी एक वक्त पर, प्रधानमंत्री तक को कटाक्ष करने पड़े, उन तक को सलाम करना पड़ा। और क्या Ghanshayam Tiwari भी ये मानते हैं, केसी त्यागी जो कह रहे हैं, अभी तक तो आपके साथ थे वो, नीतीश कुमार जो कह गए, mamata banerjee जो कह गई, कि अगर ये यात्रा न होकर साझा यात्राएं होती तो आपका इंडिया गठबंधन ज्यादा मजबूत होता?
देखिए, किसी एक, किसी एक लड़ाई में जो कि जनता की लड़ाई है, जो देश के लोकतंत्र के लिए आर पार की लड़ाई बनी हुई है, जहां पर प्रतिदिन लोकतंत्र का गला घोटे, घोटा जा रहा है राज्यों में, झारखंड से लेकर के अन्य राज्यों में, वहां पर जो, जो लड़ाई छोड़ करके उस तरफ भाग गए जहां तानाशाह बैठे हुए हैं, वो क्या टिप्पणी करें वो मायने ही नहीं रखता, क्योंकि उनकी, उनकी असलियत देश को दिखाई दे रही है। वो लोग जो कि तानाशाही, तानाशाह के साथ जाकर के बैठ गए हैं और वो कहने लगे कि हम लोकतंत्र बता-, बचाने के लिए बैठे हैं, उनकी टिप्पणी मायने नहीं रखती। केसी त्यागी जी जो, जी ने जो कहा है, या बिल्कुल, क्योंकि हम, हमने उनकी
तो अखिलेश यादव की टिप्पणी तो मायने रखती है Ghanshayam Tiwari, जो कांग्रेस को, कांग्रेस को bjp की बी टीम बता देते हैं, 16 सीटों का ऐलान कर देते हैं कांग्रेस को कॉन्फिडेंस में लिए बगैर।
राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने जो भी जो बात कही है, लगातार कही है, आप उनका एक बयान नहीं ऐसा दिखेगा जो इंडिया गठबंधन को मजबूत करने के के प्रयास के बारे में नहीं कहता है। उन्होंने लगातार कहा है कि कांग्रेस के साथ मिलकर इंडिया गठबंधन को मजबूत करेंगे और सीटों का समीकरण वो होगा जहां जो सीटें वाकई जनता के बीच में जाके लड़ी जा सकती हैं, जहां भारतीय जनता पार्टी को हराया जा सकता है। केवल आंकड़े आंकड़े स्पष्ट दिखाई दें और पार्टी के आकार के रूप में दिखाई दें, इसलिए सीटों का समीकरण नहीं होगा।
लेकिन राहुल गांधी के साथ खड़े हुए नहीं दिखेंगे, इस पर कोई क्लैरिटी नहीं।
जनता के अनुसार नहीं, किसने कहा क्लैरिटी नहीं? हमने शुरू से कहा, जब यात्रा शुरू हुई तब भी हमने कहा कि सीटों का बंटवारा हो जाएगा जब तक यात्रा उत्तर प्रदेश में आएगी, समाजवादी पार्टी यात्रा के माध्यम से भी इंडिया गठबंधन को मजबूत करेगी, ये हमने शुरू से कहा है।
हम्म लेकिन 11 सीटें जो आपने ऑफर की कांग्रेस उस पर राजी नहीं।
देखिए, जो हमने सीटें ऑफर की हैं, सीटों का समीकरण, सीटों का समीकरण सिर्फ इस, इस दृष्टि से है कि कौन सी सीट पर भारतीय जनता पार्टी को कौन से दल और उसकी उस दल की के नेता की ताकत से हराया जा सकता है, और ये एक लगातार चलने वाली वार्तालाप है।
हम्म
ऐसा नहीं है कांग्रेस ने किसी ने बोला है, किसी से किसी ने बोला है कि हम इंडिया गठबंधन के समीकरण पे यकीन नहीं रखते हैं, या समाजवादी पार्टी की तरफ से किसने कहा है कि हमें इस समीकरण पे यकीन नहीं है। हमने दोनों दलों ने ये कहा है कि हम इंडिया गठबंधन को उत्तर प्रदेश में मजबूत करेंगे और भारतीय जनता पार्टी को हराएंगे।
हम्म हम्म।